Hello everyone, this is Komal, your SST educator. Welcome back to your favorite channel Magnet Brains. Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक की। CBSE बोर्ड के कोर्सेज के साथ साथ आपको अदर स्टेट बोर्ड के भी कोर्सेज अवेलेबल है इन हिंदी मीडियम, जैसे कि UP board, Bihar board, Delhi board के कोर्सेज प्रॉपर सिस्टमैटिक वे में। कोई दिक्कत परेशानी आपको नहीं होगी। डेली प्रैक्टिस सेट्स के क्वेश्चंस भी मिलेंगे, प्रैक्टिस भी करते जाइएगा। ई बुक्स और E-Notes के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, तो भटकने की बात नहीं बनती है। आज हम क्या करने वाले हैं, जैसे कि मैंने लास्ट क्लास में आपको बताया था कि हम जो चैप्टर के बीच के क्वेश्चन है, NCERT Intext question है, ठीक है। कंफ्यूज मत होना कि मैम NCERT सॉल्यूशंस ये क्या है इंटेक्स्ट, तो ये जो बीच में क्वेश्चंस आते हैं ना खूब सारे, आपके नॉलेज को चेक करने के लिए कितना आया कितना नहीं आया समझ में, तो इसके लिए एक अलग से ही सेशन है आपका आज का, ठीक है। तो अच्छे से बढ़िया से समझते हैं बिना किसी कंफ्यूजन के। फटाफट से पहले आप क्या कर दो, लाइक शेयर करो, जल्दी जल्दी से लाइक शेयर कर दो, फटाफट से लाइक शेयर कर दीजिए, जल्दी जल्दी से लाइक शेयर करो। उसके बाद हमारा स्टार्ट करते हैं हम पहले क्वेश्चन के साथ। इतना सिंपल सा काम है, वही कर दो बिना किसी कंजूसी के, है ना, बिना किसी जो है भेदभाव के, भाई कर लोगे काम, है ना, क्या चला जाएगा, टीचर भी खुश हो जाएगी। चलो, Why do people go to a weekly market? Give three reasons. तीन रीजंस आपको बताने हैं कि जो पीपल हैं, जो लोग हैं, वीकली मार्केट क्यों जाते हैं। चलो मैं तो अपने अकॉर्डिंग तीन रीजंस बता देती हूँ, बाकी हमारा जो आंसर है वो तो हम देखेंगे ही। क्यों जाते हैं, क्योंकि चीजें चीप रेट में मिल जाती है, सबसे इंपॉर्टेंट चीपर रेट में हमें सामान मिल जाता है, एक मैंने बता दिया। दूसरा, दूसरा अब आपकी बारी, एक मैंने बोला, सेकंड आपकी चांस। क्यों मिलता है जल्दी बताओ। एक तो बहुत सस्ते दाम में चीज़ें मिल जाती है, सेकंड हमने देखा था कि वैरायटी ऑफ आइटम्स हमें मिलते हैं, है ना, पास में रहता है बढ़िया वैरायटी ऑफ आइटम्स, हमें फ्रूट्स भी मिल जाएंगे, हमें क्लोथ्स भी मिल जाएंगे, हमें जो है यूटेंसिल्स भी मिल जाएंगे। और थर्ड क्या है, जल्दी से थर्ड आपको बताना है, थर्ड बताओ फिर उसके बाद मैं रिवील करती हूँ। दो मैंने बता दिए, तीसरा आप बताएंगे, जल्दी से बताओ। हमने ये भी देखा था इसमें कॉम्पिटिशन भी बहुत होता है। चलो आंसर देखते हैं। People go to a weekly market because things are available at cheaper rates. हाँ जी बिल्कुल, जैसे कि सबसे पहले तो यही फायदा देखते हैं, सस्ता महंगा, ये दिमाग में आता है सबसे पहले खरीदने के मामले में, सस्ता महंगा, तो ये तो सबसे पहले आएगा आपके दिमाग कि भाई जो वीकली मार्केट होता है वहां पे चीजें कैसी मिलती हैं, चीपर रेट्स में मिलती है, सस्ते दामों में मिलती है। Almost all things are available at one place, और जो है एक ही जगह पे सारी चीजें, ऑल थिंग्स ऑलमोस्ट, ऐसा नहीं कह रहे कि बिल्कुल ही सब कुछ यहाँ पे कार वगैरह भी यहीं बिक रही, नहीं ऐसा नहीं है, लेकिन ऑलमोस्ट जो बेसिक नीड्स की जो चीज़ें हैं, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, वो हमें अवेलेबल हो जाती है वन प्लेस में, जो कि कहाँ है, वीकली मार्केट।
People have a choice while shopping in weekly markets. लोगों के पास क्या रहती है, चॉइस भी रहती है जब वो शॉपिंग करते हैं वीकली मार्केट्स में, वैरायटी इतनी रहती है, अलग अलग टाइप के सामान रहते हैं, इवन अलग अलग शॉपकीपर्स रहेंगे, एक ही सामान को अलग अलग रेट में जैसे बेचते हैं या उनमें अलग कॉम्पिटिशन चलता है। तो हमारे पास एक चॉइस ये भी रहती है कि चलो इससे नहीं खरीदना तो दूसरे से किस खरीद लें जो थोड़ा सा बीस या दस रुपये कम बेच रहा है या जो बार्गेनिंग करके प्राइस कम कर रहा है। तो हमारे पास एक ये वैरायटी भी रहती है, चॉइस भी रहता है, तो एक फ़ायदा हो जाता है। तो ये क्या है हमारे वीकली मार्केट के फ़ायदे हैं, ठीक है। एक तो चीपर रेट्स में चीज़ें मिलती है, एक जगह पे ऑलमोस्ट सारी चीज़ें जो है अवेलेबल हो जाती हैं। दूसरा हमारे पास चॉइस रहती है। क्लियर? पहली बात तो ये बताओ वीकली मार्केट याद है कि भूल गए? जो ऐसा मार्केट जो वीक में एक स्पेसिफिक डे में लगता है, ठीक है, वीक के स्पेसिफिक डे में, या तो एक दिन या दो दिन जब भी लगे स्पेसिफिक डेज में। जैसे मैंने बताया था ए एरिया है तो ए के एरिया में हमेशा जो है मंडे को एक मार्केट लगता है, फिर नेक्स्ट वीक मंडे को लगेगा, फिर नेक्स्ट वीक मंडे को लगेगा, इस तरीके से। चलो question number two, Who are the sellers in a weekly markets? Why don't we find big business person in these markets? क्यों ये जो सेलर्स हैं जो सामान बेचने का काम करते हैं वीकली मार्केट्स में, है ना, who are the sellers in the weekly market? Weekly जो साप्ताहिक जो मार्केट होते हैं वीक में, उसमें जो बेचने वाले लोग हैं वो होते कौन है, है ना, वो होते कौन है और क्यों हमें जो बिग बिजनेस पर्सन है ना, अच्छे बिजनेस टाइकून, बड़े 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 बिजनेसमैन, बिल्कुल वाइट कॉलर वाले हैं ना, बड़े बड़े ब्रांडेड कपड़े पहनने वाले, ब्रांडेड सामान वाले और ब्रांडेड चीज़ें बेचने वाले, वो हमें इनमें क्यों नहीं मिलते? हमें वीकली मार्केट में सेलर कौन है क्यों मिलते हैं? अच्छे बड़े बड़े बिजनेसमैन लोगों का सामान क्यों नहीं मिलता हमें, ये बताना है आपको, है ना। क्यों वीकली मार्केट में हमें आईफोन वगैरह नहीं मिलता, जल्दी बताओ, कुछ तो रीजन होगा, क्या रीजन है देखते हैं। The sellers in the weekly markets are the small traders who establish their shops for a single day and store things at home. जो सेलर होते हैं, ठीक है, वीकली मार्केट के, वो कैसे रहते हैं? स्मॉल ट्रेडर, छोटे लेवल के बेचारे व्यापारी होते हैं। जितना सामान बेचा ठीक है, और बचा कुचा सामान वो अपने घर में संभाल के रख देते हैं। फिर जब नेक्स्ट डे जहाँ शॉपिंग मतलब जो है मार्केट लगाते हैं दूसरे एरिया में, फिर वहाँ सामान ले जाएंगे, जितना बिका बिक गया, जितना नहीं बिका फिर वापस ला के घर में रख देते हैं, ठीक है। तो हु इस्टेब्लिश, जो उनकी शॉप है छोटे लेवल पे होती है और सिंगल डे के लिए लगवाना लगाते हैं, है ना। हमें अगर मंडे को दिख गया एक एरिया है, मैंने बताया ना ए एरिया है, ए एरिया में मंडे को हो रही है शॉपिंग, मतलब मंडे को हो रहा है वीकली मार्केट। क्या हो रहा है? मंडे को हो रहा है वीकली मार्केट। तो आप ट्यूसडे को थोड़ी दिखेगा आपको, फ्राइडे को थोड़ी दिखेगा, थर्सडे को थोड़ी दिखेगा, फिर वो नेक्स्ट वीक आपको मंडे को दिखेगा। तो जितना सामान उन्होंने आज के टाइम पे ए, ए वाली लोकेलिटी में बेचा, फिर वो क्या करेंगे, उतना बचा कुचा घर पे ले जाएंगे। तो छोटे लेवल के ट्रेडर होते हैं, ठीक है। And store things at home, और घर पे ही रखते हैं चीज़ें।
Big business persons are not seen in these markets because the items bought and sold in these markets are not branded. Big business, बड़े बड़े बिजनेसमैन लोग यहाँ पे क्यों अपने आइटम्स, अपनी क्यों वो जो है चीज़ें नहीं रखते, बेचते? क्योंकि ये जो वीकली मार्केट है यहाँ पे नॉन ब्रांडेड आइटम्स बिकते हैं, तभी तो चीपर रेट में मिलते हैं। हमने क्या देखा था, ब्रांडेड आइटम्स मिलते हैं महँगे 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 महँगे, ठीक है। क्या मिलते हैं ब्रांडेड आइटम्स? बहुत कॉस्टली मिलते हैं। इवन जब हमने सुजाता और कविता का देखा था कि वो मॉल में गई थी तो एक शॉप में एंटर हुई, तो जैसे ही उन्होंने देखा अरे बाप रे, ये तो वीकली मार्केट से पाँच गुना ज़्यादा महँगा, तीन हज़ार से कम का कोई कपड़ा ही नहीं है, है ना। तो ब्रांडेड था ना, एक्सपेंसिव था, जिसके एडवर्टाइजमेंट्स आते हैं। नॉन ब्रांडेड चीज़ का थोड़ी कुछ होता, तभी वो चीप रेट में बिकते हैं। और इसीलिए जो बिग बिजनेस पर्सन है वो यहाँ पे अपने प्रोडक्ट सेल नहीं करते, क्योंकि वीकली मार्केट में नॉन ब्रांडेड आइटम सेल होते हैं। क्लियर आया समझ में? कोई कंफ्यूजन दिक्कत तो नहीं है? कोई भी कंफ्यूजन दिक्कत तो नहीं है? बढ़िया है सब, आगे बढ़े। चलो question number third, why are things cheap in the weekly market? क्यों जो चीज़ें चीप है, सस्ती मिलती है हमें वीकली मार्केट में? क्यों जो चीज़ें हमें सस्ती मिलती है वीकली मार्केट पे, ज़रा बताना। ये आप बताओगे और फिर मैं डायरेक्टली आंसर रिवील करूंगी। अब ये वीकली मार्केट के हमने दो क्वेश्चन देख लिए, इतने अच्छे से समझ लिया है कि ये आंसर तो आप कर ही सकते हो। ये आपके टेक्स्ट के बीच के क्वेश्चन है। जब हम वीकली मार्केट का सेक्शन पढ़ रहे थे ना, जो हम पढ़ रहे थे टॉपिक, तो उसके बीच का क्वेश्चन, लेकिन मैंने तब नहीं करा क्योंकि अभी एक तरीके से रिविजन हो रहा है आपका, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, इसको हल्के में नहीं लेने का, है ना, हैवी बल्क में लेने का कि भाई टेंशन है, पढ़ना है, बीच का जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। चलो, Things are cheap in the weekly market because the shops established are not permanent. जो चीज़ें हैं, जो चीज़ें हैं यहाँ पे वीकली मार्केट में चीप क्यों है? क्योंकि शॉप यहाँ पे परमानेंट नहीं है ना। परमानेंट शॉप होगी तो भाई रेंट देना पड़ेगा, इलेक्ट्रिसिटी बिल देना पड़ेगा, वर्कर्स को पे करना पड़ेगा, है ना, गवर्नमेंट को पे करना पड़ेगा, खर्चा ही खर्चा। अब शॉप ही परमानेंट नहीं है, खुद से ही खुद एक दो फैमिली के मेंबर साथ में आके हेल्प कर दे रहे हैं, काम हो जा रहा है, बस बढ़िया। The owners themselves manage the shop with the help of their family members. जो मालिक है शॉप के वो क्या करते हैं, अपने परिवार के मेंबर्स के हेल्प से शॉप चला लेते हैं, काम बन जाता है। जब इनका खुद का खर्चा नहीं हो रहा शॉप को चलाने में, तो ये सामान क्यों महंगा बेचेंगे, सामान भी सस्ता बेचेंगे ना। हम बोलते हैं ना, जितनी महंगी दुकान, जितना महंगा एरिया, जितनी महंगी दुकान है ना, जितनी लेविश दुकान हमें दिखेगी बढ़िया सी, तो प्रोडक्ट भी उतना महंगा बिकता है। क्यों? क्योंकि दुकान में इतना करने में उन्होंने खर्चा करा है, तो खर्चा कहाँ ऐड करेंगे, प्रोडक्ट में ऐड करेंगे ना, उतना वसूलेंगे कि नहीं वसूलेंगे। They don't have their shops in permanent buildings where so they don't have to pay rent, electricity, fees to the government and wages to their workers. क्यों? क्योंकि उन्हें पे नहीं करना पड़ता ना।
अब परमानेंट बिल्डिंग होगी, परमानेंट शॉप होगी तो परमानेंट बिल्डिंग होगी, है ना। परमानेंट बिल्डिंग होगी तो रेंट पे करना पड़ेगा, इलेक्ट्रिसिटी देनी पड़ेगी, गवर्नमेंट को फी देनी पड़ेगी, और जो वर्कर है वहाँ काम करने वाले उनको पे करना पड़ेगा। अब जैसे अच्छा एग्जाम्पल हम बोलते हैं ना, ढाबे वगैरह पे खा लो, छोटे से रेस्टोरेंट में खा लो तो इतना बिल नहीं आता, लेकिन आप किसी फाइव सितारा, five star hotel, three star hotel पे जाओगे या कोई अच्छे लेविश होटल पे जाओगे तो वहाँ के एम्बियंस, एसी वगैरह, है ना, वहाँ के चार्जेस स्पेशल, तो उसका खर्चा सब ऐड होके आता है आपके बिल में। तो हम बोलते हैं अरे यार महंगा पड़ गया। क्यों महंगा पड़ा? क्योंकि वो इतना जब बढ़िया लेविश सा होटल है तो उसका खर्चा कहीं ना कहीं से ऐड करके निकालेंगे ना, तभी तो चीज़ें जो फूड आइटम्स महंगे बेच रहे हैं उनका खाना जो है महंगा है। ढाबे में खाओ बढ़िया से, है ना, सही है। नहीं खैर वो अपनी प्रेफरेंस है, लेकिन मैं डिफरेंस बता रही हूँ कि ये डिफरेंस है। तो हमने क्या देखा कि जो वीकली मार्केट में चीज़ें सस्ती क्यों मिलती हैं, क्योंकि जो वीकली मार्केट के लोग हैं उनकी शॉप परमानेंट नहीं होती। शॉप परमानेंट नहीं होगी तो उनकी कोई बिल्डिंग नहीं होगी परमानेंट, जहाँ पे उन्हें रेंट पे करना पड़ेगा बिल्डिंग का, इलेक्ट्रिसिटी पे करनी पड़ेगी या वर्कर्स को पे करना पड़ेगा। क्लियर? यहाँ पे तो छोटे लेवल पे इनकी जो रहता है एक दिन पे वो शॉप लगाते हैं, फैमिली मेम्बर्स मदद कर देते हैं, कोई वर्कर भी ऐसी ज़रूरत नहीं पड़ती, तो खर्चा कहाँ से होगा, तो इसलिए सामान भी सस्ता बेचते हैं। ठीक है, चलो question number four, explain with an example how people bargain in the market. ये पेज नंबर 78 का क्वेश्चन है, ठीक है, ये पेज नंबर आपके 78 का क्वेश्चन है, ये 78 के क्वेश्चन चल रहे हैं। मैं पेज नंबर आपको बताना भूल गई क्योंकि इंटेक्स्ट चैप्टर के बीच का क्वेश्चन है, तो पेज नंबर 78 के चल रहे हैं। क्लियर? चलो हमें बताना है एक्सप्लेन विद एन एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल देख के देखे how people bargain in the market, कैसे जो लोग हैं मार्केट में बार्गेन करते हैं। ये क्वेश्चन आप अपनी मम्मी को जरूर दिखाना, मम्मी फटाक से आंसर कर देगी, है ना। ये काम मम्मी लोग एक्सपर्ट होती है इस चीज़ में। मेरी तो मम्मी जैसी बार्गेन करने जाती ना, मैं तो बहाना करके ऐसे ऐसे फ़ोन चलाते बाहर आ जाती हूँ, मुझे बड़ा अजीब लगता है ये बार्गेनिंग, है ना। वो भी बोलते हैं अरे मैडम, कई बार तो जो लेडीज़ है वो क्या बोलती थी, उसमें जोक्स भी बनते कि हम आपकी शॉप में आते रहते थे, तो शॉप वाले क्या बोलते हैं कि अरे कल ही तो खुली है हमारी शॉप। सही तो बात है, मतलब बोलना है बस, कुछ भी बोलना है बस, है ना, ऐसा बोल देते हैं। सच में ऐसा होता भी है। Can you think of a situation where the bargain would be unfair? अब जो हम करते बार्गेनिंग करते, भाई मोल भाव कौन नहीं करना चाहता, कौन नहीं चाहता कि हम कम से कम जो है पैसों में सामान खरीदें। तो आप क्या सोच सकते हैं, बता पाएंगे एग्जाम्पल के तौर, एग्जाम्पल देके, can you think of a situation where the bargain would be unfair, जहां पे बार्गेनिंग क्या है, अनफेयर मानी जाएगी, है ना, कि बार्गेनिंग करना क्या है, सही नहीं है। ठीक है, चलो वो बताना है। People bargain in the market because the sellers charge very high prices of the products. लोग मार्केट में क्यों बाय जो है बार्गेन करते, क्यों जो है मोल भाव करते हैं कि भाई सस्ते में बेचो, क्यों? क्योंकि जो बेचने वाले जो सेलर है वो प्रोडक्ट को महंगे दामों में बेचते हैं। वो क्या करते हैं, प्रोडक्ट को बहुत हाई प्राइसेस में बेचते हैं।
Buyers want the product at low prices and they try to argue and bring down the prices. अब जो बायर्स हैं, जो खरीदार हैं, जो खरीदना चाहते हैं, वो क्या करते हैं, कम से कम, कम से कम जो है रेट बताएंगे और पूरी कोशिश करेंगे, पूरी बहस, पूरी एनर्जी लगा देंगे। ये भी एक क्या होता है, टैलेंट होता है बार्गेनिंग का, पता है बार्गेनिंग का भी टैलेंट होता है। तो कम पूरी कोशिश करेंगे कि कम से कम प्राइस में हम सामान खरीदें। This way price of good is bargain and the rate is fixed on mutual agreed price. अब इस तरीके से जो प्राइस है, किसका, जो गुड का प्राइस है, बार्गेन किया जाता है और जो रेट है कैसे करी जाती है, म्यूचुअली। भाई ना आपका ना मेरा, यही बोलता है ना शॉप वाला, अरे मैडम चलो ठीक है, जाने लग जाते हैं, यही होता है हमेशा, जा, चलो ठीक है नहीं लेना, जा रहे हैं, जाने, अरे मैम ठीक है, ना आपका ना मेरा, इतना दे दो। अगर मैं कोई बोलेगा 200 में च-, जो है, अ, प्रोडक्ट बेच रहा है और हम बोलेंगे नहीं नहीं हमें तो 120 में बेचो, तो बोलेगा नहीं नहीं बहुत कम हो जाएगा, लेकिन ठीक है बहुत बहसबाजी करने के बाद ना आपका ना मेरा, आप वन जो है 160 दे दो, तो फाइनल दोनों मान जाते हैं, म्यूचुअली अग्री कर जाते हैं, ठीक है। Bargain would be unfair for the products where the seller has not charge high prices. लेकिन जो हाई प्राइस चार्ज करे, ठीक है, जो गद्दारी कर रहे थे, जो चालाकी कर रहे थे, तो उनके साथ तो ठीक हुआ, लेकिन जो हाई प्राइस चार्ज ही नहीं कर रहे, जो ऑलमोस्ट वही बता रहे कि भाई प्रोडक्ट की रियल जो खर्चा वर्चा करके सब कुछ, अगर प्रोडक्ट का जेन्युइनली 200 प्राइस है, उसको भी अगर कोई कम कराएगा बार्गेन कर करके कि नहीं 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 आप तो झूठ बोल रहे हो, आप लोग तो महंगा बेचते हो, तो उनके साथ तो अनफेयर है ना, उनके साथ तो गलत हो गया। अब जो डो, जो प्रोडक्ट होना 120 का होना चाहिए, लेकिन उसने टू थाउ-, 200 बोला, तो वो चालाकी ठीक है, उसमें उसने कम कराना हमें ठीक है, लेकिन अनफेयर कब होगा, जब जो प्रोडक्ट है, जब सेलर जो है हाई प्राइस चार्ज ही नहीं कर रहा, वो तो रियल प्राइस चार्ज कर रहा हो कि भाई यहाँ जेन्युइनली इतना खर्चा हुआ है, ठीक है, तो उसके साथ तो गद्दारी हो गई, उसके साथ तो क्या हो गया, गद्दारी बोली से, उसके साथ तो बेचारे के साथ अनफेयर हो गया, क्लियर। तो इस तरीके से बार्गेनिंग कभी-कभी अनफेयर होती है इन मामलों में जहाँ पे प्रोडक्ट की प्राइस रियल में उतनी ही होती है। कोई कंफ्यूजन तो नहीं? चलो इस तरीके से आप कहीं बार्गेनिंग करना ना सीख लो अभी से। <laughs> इतना बार्गेन बार्गेन पढ़ पढ़ के पता चले आज जाके आप कर रहे हो, मतलब मम्मी चलो अब हम बार्गेनिंग करेंगे, मैं आज स्किल्स दिखाऊंगा आपको, मैंने पढ़ा है, है ना। चलो क्वेश्चन नंबर जो ये पेज नंबर 79 का, अभी हम 78 का कर रहे थे, 79 का। Why did Sujata carry a notebook? Do you think this system is useful? Can there be problems? Sujata ने नोटबुक रखी थी, एक नो-, नोटबुक कैरी करी हुई थी ना, किसने? सुजाता ने। तो हमें बोल रहे हैं सुजाता ने क्यों नोटबुक कैरी करी हुई थी, जब वो ग्रोसरी शॉप, अ, मतलब नेबरहुड शॉप में गए थे ना आंटी के पास, जिसमें 3000 का क्रेडिट में उन्होंने पूरा सामान खरीदा था, वो वाला सुजाता और कविता गए थे, तो सुजाता का नोटबुक का हमने रोल देखा था कि भाई नोटबुक थी। डू यू थिंक, क्यों मतलब हमसे कह रहे हैं कि सुजाता ने नोटबुक कैरी करी थी। Do you think this system is useful, आपको क्या लगता है सिस्टम यूजफुल है? Can there be a problems, क्या इस सिस्टम में प्रॉब्लम्स हो सकती है?
है ना। तीन हज़ार की उधारी, अब क्रेडिट में तीन हज़ार तक का आप जो उधार दे रहे हो, क्यों? क्योंकि हम जब नेबरहुड शॉप्स का टॉपिक पढ़ रहे थे उसमें हमने बहुत अच्छे से देखा था कि अक्सर जो बायर और सेलर है एक दूसरे को जानते हैं। अब जब एक दूसरे को जानते हैं नेबरहुड में तो ये कई बार तैयार रहते हैं किस चीज़ के लिए, एक दूसरे को उधार, मतलब वो बोलते हैं कि ठीक है भाई इस प्रोडक्ट हम आपको उधार में बेचने को तैयार हैं, ये चीज़ें चल जाती हैं। तो हमें बता रहे हैं कि क्यों जो सुजाता नोटबुक कैरी कर रही है, क्लियर? तो आंसर देखते हैं। Sujata carries a notebook to get the amount written by trader which she has purchased on credit. Sujata क्या कर रही है, हमें बोल रहे हैं सुजाता जो है नोटबुक कैरी क्यों कर रही है? To get the amount written by the trader, ताकि जो अमाउंट है ट्रेडर ने जो लिखा है which she has purchase on credit, जो उसने उधारी में पे करा, मतलब खरीदा है, है ना, तीन हजार की लगभग उधारी में खरीदा, तो क्या करेगा जो शॉपकीपर है वो लिखेगा ना उसमें। This system is useful for those who earn low monthly income. If honesty is there, can be no problem. अब हमें कह रहे हैं कि क्या यहाँ प्रॉब्लम हो सकती है, ये सिस्टम यूजफुल है? हाँ, ये सिस्टम उन लोगों के लिए बहुत यूजफुल होगा जो बेचारे बहुत लो इनकम अर्न करते हैं, जिनकी मंथली इतनी तनख्वाह नहीं होती, लेकिन घर तो चलाना है ना, ग्रॉसरी आइटम चाहिए, अदर यूजफुल एसेंशियल आइटम्स घर के लिए चाहिए। अब लो इनकम हो या हाई इनकम हो, जो खरीदना है मतलब खरीदना है ज़रूरी है। तेल पानी की ज़रूरत किसको नहीं पड़ेगी, अनाज खरीदने की ज़रूरत किसको नहीं पड़ेगी। अब वो उसकी कम तनख्वाह या तनख्वाह कमा नहीं रहा तो भी तो ज़रूरी है ना। तो इन लोगों के लिए, इन जैसे लोगों के लिए क्रेडिट में सामान खरीदना बहुत ज़रूरी हो जाता है। और हमें बोल रहे हैं अगर ईमानदारी हो, ऑनेस्टी हो, तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं होती। ईमानदारी भी कोई चीज़ होती है, ज़रूरी नहीं जिसके पास पैसा कम है, जो अभी पे नहीं कर रहा बाद में करेगा तो ईमानदार नहीं है। अगर ईमानदारी है, ऑनेस्टी है, जो कि चलता है रियल में भी, क्रेडिट परचेज ये चलती रहती है, अभी भी चलती है, आगे भी चलती आएगी। बात आ जाती है ईमानदारी की। और किसके लिए ज़रूरी होता है? जो बेचारे कम पैसा अर्न करते हैं। अब वो कम अर्न करते हैं, मानिए तीन हज़ार का इन्होंने क्रेडिट में लिया, अगर जो सुजाता की फैमिली में जो अर्निंग ही फिफ्टीन थाउजेंड आती है तो तीन हज़ार ही एकदम से पे कर देंगे तो बचे कुचे जो है ट्वेल्व थाउजेंड से कैसे घर चलेगा? तो क्या करेंगे, जो है नेक्स्ट मंथ के जो है फर्स्ट वीक में पे करेंगे, धीरे धीरे करके पे करेंगे, जैसे भी पे करें। तो इनके लिए काम चल रहा है। और ऑनेस्टी तो उनको भी पता है ना शॉपकीपर को कि भाई देखो नेक्स्ट मंथ के फर्स्ट वीक में पे कर देंगे, तो उनको पता है ऑनेस्टी है। क्लियर? तो क्रेडिट परचेज कभी-कभी ऐसी सिचुएशन में क्या करता है, बहुत हेल्पफुल होता है। चलो, What are the different kinds of shops that you find in your neighborhood? What do you purchase from them? अब आपके जो नेबरहुड में, आपके जो पड़ोस में किस टाइप की जो शॉप्स है आपको देखने को मिलती है, ठीक है। What are the different kinds of shops that you find in your neighborhood? Different kind की कौन सी कौन सी शॉप्स है जो आपके नेबरहुड में आपको देखने को मिलती है। What do you purchase from them? और आप उनसे क्या खरीदते हैं, आप उनसे क्या खरीदते हैं, ये आपको क्या करना है, बताना है। क्लियर आया समझ में? कोई कंफ्यूजन दिक्कत तो नहीं? चलो देखते हैं, बताते हैं। To the different kinds of shops in my neighbourhood, मेरे नेबरहुड में डिफरेंट डिफरेंट टाइप की शॉप्स देखने को मिलेगी। भाई डिपार्टमेंटल स्टोर मिलेगा, डेयरी मिल जाएगी, स्टेशनरी भी रहती है, है ना, केमिस्ट वो मेडिकल वो भी रहेगा, बेकरी शॉप भी रहेगी। तो हाँ, बहुत सारी वैरायटी रियल में भी जेन्युइनली भी ग्रॉसरी शॉप मिल जाएगी, है ना। जो हम बोलते हैं ना, अरे मम्मी लोग बोलते हैं जाओ राशन ले आओ, आटा खत्म हो गया, चावल खत्म हो गया, तो पापा कितने ले जाके ले आते हैं पड़ोस में, है ना। रोज मॉर्निंग में जो है दूध के पैकेट्स आते हैं डेयरी से, पास से, स्टेशनरी से पेन नहीं चल रहा, पेन खराब हो गया, नया पेन लेना है, चार्ट लेना है, बुक लेना है, तो हम क्या करते हैं स्टेशनरी पास की शॉप से ले आते हैं। केमिस्ट है ना, मेडिकल स्टोर से वही मेडिसिन ले आते हैं, बेकरी से बढ़िया बेकरी से बिस्किट बिस्किट वगैरह बेकरी से बेक बिस्किट आइटम्स ले आए। वी बाय गुड्स लाइक, पास आस पड़ोस से हम कौन से गुड्स खरीदते हैं, लाइक जैसे हमने मिल्क खरीद लिया, रोज आता है, बटर ले लिया, घी है ना, ग्रॉसरी आइटम, पेन वगैरह, पेंसिल, ठीक है, मेडिसिन खरीद ली, बिस्किट्स खरीद लिए, केक्स खरीद लिए, ये और एटसेट्रा और भी चीज़ें, ये सब हम क्या करते हैं अपने नेबरहुड से खरीदते हैं। क्लियर? कोई कंफ्यूजन दिक्कत तो नहीं है? नेबरहुड से ही आपने सब देखा है, इसमें कुछ नया नहीं है, सब आपको पता है बहुत अच्छे से, ठीक है, बढ़िया, कोई दिक्कत तो नहीं है, परेशानी तो नहीं है यहाँ पे। चलो अच्छा ये बताओ आप लोगों ने अभी तक लाइक किया कि नहीं किया? परेशानी तो आपको कुछ नहीं होगी, लेकिन अभी तक आप लोगों ने लाइक शेयर किया कि नहीं किया? फटाफट से क्या कर दीजिए, फटाफट से भाई लाइक कर दीजिए जल्दी जल्दी से, ठीक है, जल्दी जल्दी से क्या करना है आपको, जल्दी जल्दी से लाइक कर देना है। फिर हम क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं, गाड़ी हमारी आगे बढ़ाते हैं, ठीक है, बढ़े आगे। चलो, Why are goods sold in permanent shops costlier than those sold, sold in the weekly markets or by roadside hawkers? हमारा जो क्वेश्चन सेवन है क्या कह रहा है, Why are goods, जो गुड्स से सोल्ड बेचे जाते हैं परमानेंट शॉप्स में, जो गुड्स परमानेंट शॉप्स में बेचे जाते हैं वो महँगे होते हैं। किन से महँगे होते हैं? उन गुड्स से those sold in the weekly market, जो वीकली मार्केट में, जो साप्ताहिक बाजारों में बेचे जाते हैं, और बाय रोड साइड हॉकर्स, और कौन बेचता है यार रोड साइड हॉकर्स, ये जो रोड में ठेले वगैरह लगाते हैं ना हॉकर्स जो रहते हैं उनके द्वारा। तो हमें कह रहे हैं कि क्यों जो परमानेंट शॉप्स के जो आइटम्स होते हैं, जो भी चीज़ें गुड्स रहती हैं, वो वीकली मार्केट और रोड साइड हॉकर्स, ये जो रोड में वगैरह में जो ठेले वगैरह में लगते हैं, तो इन लोगों से ये महँगे होते हैं, क्यों ये जो फर्क होता है, ठीक है, तो ये हमें बताना है। चलो, Goods sold in permanent shops are costlier than those sold in the weekly market or by roadside hawkers because owner of permanent shops have to bear lot of expenditure such as rent, electricity, fee to government, wages to their helpers. Roadside hawkers or traders in weekly markets do not have to bear such expenses and hence their goods are cheaper. Just हमने जो देखा था ना कुछ क्वेश्चन पहले कि चीपर क्यों है, तो इसका यही है कि कॉस्टलियर क्यों है, तो वही रीजन वही है। रीजन क्या है, क्यों है महँगे? बिकॉज, यहां से देखते हैं, बिकॉज जो ओनर है किसके, परमानेंट शॉप के, उनको क्या करना पड़ता है, बहुत सा जो है खर्चा उनको मैनेज करना पड़ता है, जैसे रेंट का, है ना, किराया देना पड़ेगा, बिल्डिंग, जिस बिल्डिंग में परमानेंट शॉप है उसका किराया दो, है ना, उसमें जो बिजली का बिल आ रहा है वो दो, है ना, गवर्नमेंट को फ़ी दो, जो उनके साथ वर्कर हेल्पर काम कर रहे हैं अदर उनको क्या करो, उनको भी पे करो, तो खर्चा होगा। अब जब इतना खर्चा है तो प्रोडक्ट में ऐड करेंगे ना, तभी तो जाके गुड्स जो है महंगा बेचते हैं वो। अब जो रोड साइड हॉकर्स होते हैं या ट्रेडर्स होते हैं वीकली मार्केट के, उनको ऐसा कुछ बेयर नहीं करना पड़ता कि ना रेंट देना पड़ रहा है, है ना, ना उनको इलेक्ट्रिसिटी देनी पड़ रही है, ना गवर्नमेंट को फी देनी पड़ रही है, तो क्यों वो सामान महंगा बेचेंगे, वो चीप रेट में बेच देते हैं। लेकिन इन लोगों का जो बिल्डिंग वाले, जो परमानेंट शॉप्स वाले, इनका खूब खर्चा रहता है, तो ऐड करके महंगा बेचते हैं सामान। क्लियर हुआ? वही जो हमने देखा था ना कि चीप रेट में क्यों बेचते, तो ऐसे ही कॉस्ट कॉस्टली रेट में क्यों बेचते हैं, उसका वही आंसर है कि बिल्डिंग वगैरह का खर्चा, रेंट, लोगों का खर्चा, मतलब जो हेल्पर्स है उसका खर्चा। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर जो है एट और पेज नंबर एट्टी का, ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट है और पेज एट्टी का, ठीक है, सेवेंटी नाइन का हो गया, पेज एट्टी का। Why do you think the guard wanted to stop Kavita and Sujata from entering the shop? What would you say if someone stops you from entering a shop in the market? हम जब देख रहे थे कि सुजाता और कविता शॉपिंग मॉल में पहुंच गई, मतलब शॉपिंग कॉम्प्लेक्स वहाँ पे पहुंच गई, उन्होंने देखा वाह कितनी बढ़िया सी लिफ्ट है, ग्लास वाली, बाहर इस पार दिख रहा है, बड़ा मज़ा आ रहा है ना, बड़ा उनको बहुत अच्छा लग रहा था। फिर वो एक शॉप में जा एंटर हुई जहाँ पे उन्होंने मतलब एंटर हो रही थी, तो हमने देखा था गार्ड था। अब जो गार्ड था वो ऐसा लग रहा था उसको देख के कि वो इनको रोकेगा कि नहीं नहीं आप लोग अंदर मत जाइए इस तरीके से, लेकिन उसने रोका नहीं, ठीक है। तो वाई डू यू थिंक, क्यों ऐसा लगता है जो गार्ड है वो उनको रोकना चाह रहा था, कविता और सुजाता को शॉप में जाने से रोकना चाह रहा था? कुछ तो इसके पीछे रीजन होगा, गार्ड ने कुछ कुछ तो सोचा होगा कि भाई उनको रोकना चाह रहा होगा, ठीक है, वो बताना है। What would you say if someone stops you from entering a shop in a market? आप क्या कहेंगे इस बारे में कि अगर कोई आपको, अगर कोई है जो आपको रोके जो शॉप में एंटर होने से, है ना, मार्केट आप गए हैं और मार्केट में कोई आपको इस तरीके से रोक ले, देखो हमें ये बताना है कि गार्ड क्यों रोकना चाह रहा था। सेकंड हमें ये बताना है कि अगर कोई आपको रोक ले तो तब आप क्या करेंगे। देखते हैं आंसर। इस तरीके का सिचुएशन था, है ना, ये कट कर दो, ये द डबल बार हो गया, कोई बात नहीं। The guard wanted to stop Kavita and Sujata from entering the shop because he might have thought that they belong to poor family and cannot afford the items kept in shop. अब जो गार्ड है उसको लगा होगा कि अरे यार ये तो उनके ड्रेसअप से, उनके बॉडी लैंग्वेज से कह लीजिए या बातों से, या उनको देख के ऐसा लगा होगा कि मॉल या शॉपिंग मॉल में आते हैं लोग बढ़िया तैयार व्यार होके, है ना, बढ़िया अच्छे अच्छे कपड़े पहन के, खूब स्टाइल में, है ना, फ्लैशी फ्लैशी से ऐसे बिल्कुल गॉगल्स लगा के, ग्लासेस लगा के, बढ़िया सब। तो उनको देख के ऐसा लगा हो गार्ड को कि यार ये लो जो शॉप में जो सामान है, जो कपड़े हैं, जो चीज़ें ये अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, तो क्यों ना मैं इन्हें पहले ही रोक दूँ। आपने बहुत से ऐसे जो है रील्स आती हैं, देखी होगी, वीडियोस देखी होगी कि लुक से आपको जज कर रहे हैं, है ना। अगर मैं अभी खड़ी हो जाऊँ, मैं बिल्कुल ही ढंग से बोल नहीं पा रही या मेरे कपड़े बिल्कुल ऐसे सिंपल सोवर, तो आपको लगेगा अरे ये मैम क्या पढ़ा पाएंगे, यही लगेगा लुक से आपको, यही लगेगा, है ना। ऐसे इनके लुक से गार्ड को लगा कि ये लोग अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, जो सामान है शॉप में वो अफोर्ड नहीं कर पाएंगे। तो गार्ड क्या चाह रहा था, गार्ड मतलब उनको रोकना चाह रहा था, ठीक है, कि भाई वो पुअर फैमिली से बिलोंग करते हैं, गरीब लोग हैं, ठीक है, और वो अफोर्ड नहीं कर पाएंगे जो भी सामान शॉप में रखा है, ये अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, तो इसलिए गार्ड ने रोकना चाह रहा था। वो बात और है, गार्ड ने इन्हें रोका नहीं। इफ एनीवन, अब हमसे सेकंड क्वेश्चन ये भी है कि आ, ऐसा आप क्या सोचेंगे अगर आपको कोई रोक ले, है ना, ये तो चलो नहीं हुआ, अगर आप सोचो आपको कोई ऐसे रोक ले शॉप में तो अब आप क्या करोगे? If anyone tries to stop me from entering a shop, I would speak up for my right and will stop that person from violating my dignity. अगर ऑब्वियसली हम क्या पढ़ रहे हैं, हम Civics पढ़ रहे हैं, इक्वालिटी की बातें, आप हमें लुक से, हम इक्वालिटी, राइट टू इक्वालिटी क्या कहती है, फंडामेंटल राइट हमारा क्या कहता है इक्वालिटी का, यही कहता है ना कि कोई भी आपको आपके लुक्स के बेसिस पे, जेंडर के बेसिस पे, आपके जो है क्लास के बेसिस पे, रेस के, रिलीजन के बेसिस पे कोई किसी प्रकार का भेदभाव नहीं कर सकता। यानी आपका जो राइट है वो वायलेट हो रहा है। अगर आपको कोई अंदर जाने से रोक रहा है और बाकी लोग अंदर जा रहे हैं तो हमें क्यों रोक रहे हो भाई, हमें भी इक्वल राइट है अंदर जाने का, आप कौन होते हो? वो हम पर है कि हम अफोर्ड कर पाए नहीं कर पाए, हम बिना खरीदे आ जाएंगे या खरीद के आएंगे, वो हम पर है, लेकिन आप क्यों रोक रहे हो? ठीक है, तो यही बोलोगे ना आप। तो ये मेरी तरफ से आंसर है कि भाई अगर कोई मुझे, मुझे ऐसे रोकता है तो मैं क्या करूंगी, मैं अपने अधिकार के लिए बोलूंगी कि आपकी हिम्मत कैसे हुई, आप कैसे रोक सकते हो भाई, वो भी कस्टमर है जो बाकी लोगों को आप जाने दे रहे हो, हम भी कस्टमर है, ठीक है, आप हमारे लुक्स के बेसिस पे हम अंदर नहीं जाने दोगे कि भाई हम गरीब दिख रहे हैं, आप कौन होते हो हमें रोकने वाले, हमें भी सेम अधिकार है, यही बोलेंगे ना हम, ठीक है। And will stop the person from violating my dignity, और मैं उसको रोकूंगी कि देखो आप मेरी जो है डिग्निटी को भाई जो है हर्ट कर रहे हो, मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट या लोगों के सामने मेरी रिस्पेक्ट को हर्ट कर रहे हो, ऐसा आप नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि हम तो इक्वालिटी की बातें करते हैं, मेरा भी राइट है, मैं भी जा सकती हूँ। वो बात और है कि मैं खरीदूँ सामान ना खरीदूँ, क्लियर। तो बेसिकली हम क्या करेंगे, अपने अधिकारों के लिए बोलेंगे, और बोलना भी चाहिए, ठीक है, सबको अधिकार है, है ना, अपना अपनी बातों को, अपने जो है ओपिनियन को एक्सप्रेस करने का, ठीक है। चलो पेज नंबर 81 का क्वेश्चन है 9, Why do you, do people not bargain in shops located in malls, whereas they bargain in weekly markets? हमसे ये क्वेश्चन है कि क्यों, क्यों ऐसा होता है? Why do people, जो लोग हैं, not bargain in shops located in malls, मतलब जो मॉल्स में दुकानें हैं जो लगी रहती है वहां पे क्यों ये लोग बार्गेन नहीं करते, वहां पे क्यों कम ज्यादा कम ज्यादा मोल भाव नहीं करते, जबकि वीकली मार्केट में तो लगे रहते हैं कि नहीं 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 नहीं, नहीं, दो सौ दो सौ में नहीं, एक सौ पचास में दो, नहीं नहीं नहीं, एक सौ पचास में नहीं है, सौ में दो, नहीं नहीं सौ में नहीं है, फ्री में दो। <laughs> फ्री में तो नहीं बोलते, लेकिन ऐसा क्यों करते हैं? और मॉल्स में जहाँ चीज़ें ऑलरेडी महंगी मिलती वहाँ क्यों नहीं बार्गेनिंग करते? कभी सोचा है आपने ऐसा? जहाँ ऑलरेडी चीज़ें सस्ती मिल रही है वहाँ पे बार्गेन पे बार्गेन की और सस्ता और सस्ता, और जहाँ पे महंगा हो रहा है, महंगा बिक रहा है, वहाँ तो मुंह बंद है, वहाँ कुछ बोल ही नहीं रहे, ऐसा क्यों? देखते हैं।
People do not bargain in shops located in malls because they usually sell branded items with price tags on them. Price tag लगी रहती है, क्या लगी रहती है? हम देखते हैं ना कि अरे पूछने की जरूरत नहीं दुकान वाले से, ठीक है ये रेंज वाले, ये 2000 से 3000 वाले जो है ड्रेस है तो चलो उसमें लिखा है, नहीं करा सकते कम, ठीक है, क्योंकि people do not bargain shop located in malls because they usually sell branded items with price tags. क्यों? क्योंकि ये जो मॉल्स में ऑलरेडी ब्रांडेड आइटम्स बिकते हैं, क्या बिकते हैं मॉल्स में? ऑलरेडी ब्रांडेड आइटम बिकेंगे, ठीक है, तो उसमें प्राइस टैग लगे रहेंगे, पहले से ही लगा रहेगा कि भाई ये 1000 का है या ट्रिपल नाइन का है या जो है डबल डबल नाइन का है, यानी लगभग 10,000 का है, कुछ नहीं बोल सकते क्योंकि प्राइस टैग्स ऑलरेडी लगे होते हैं। Branded items are traded at fixed price. जो ब्रांडेड आइटम्स हैं वो फिक्स प्राइस के साथ उनको बेचा जाता है, ठीक है, कि भाई fix price. It is easy to bargain in weekly markets because price are not fixed as goods are not branded. लेकिन जो वीकली मार्केट है उसमें कोई प्राइस टैग तो होता ही नहीं है, है ना। 150 का बोला तो हम चाहेंगे 100 का कर लें, 100 का बोला तो हम चाहेंगे 50 का कर लें, फिर बोलेंगे फ्री में दे दो, नहीं ऐसा तो नहीं हो सकता, ये गलत हो जाएगा। तो यहाँ पे कोई प्राइस टैग नहीं होता, तो इसलिए हम क्या करते हैं, हम किसी भी प्रकार की बार्गेनिंग जो है करते रहते हैं यहाँ पे, ठीक है। और जो मॉल्स में वहाँ पे प्राइस टैग्स ऑलरेडी लगे होते हैं तो हम किसी प्रकार की बहसबाजी नहीं करते कि कोई मतलब नहीं है, प्राइस तो लिखा ही हुआ है। क्लियर? आगे बढ़े, चलो question number 10, how do you think your neighbourhood shop gets its goods? Find out and explain with some example. आपको मतलब इस बारे में आप क्या सोचते हो कि जो आपकी नेबरहुड शॉप है उनके पास गुड्स कहाँ से आते हैं, उनके पास सामान उन तक कैसे पहुंचता है, है ना। हम देख रहे हैं ना कि, अ, मार्क जो शॉप है, शॉप में इतनी सारी चीज़ें, ऑयल रखा हुआ है, है ना, टैल्कम पाउडर रखा हुआ है, बुक्स है, जो भी चीज़ें, जो भी चीज़ें, ये उन तक कैसे पहुंचती है। Find out and explain with some example. आपको क्या करना है, इसके बारे में फाइंड आउट करो और कुछ एग्जाम्पल्स के साथ क्या करो, एक्सप्लेन करो। तो चलो एक्सप्लेन करते हैं भाई। Our neighbourhood shops get their goods from wholesalers. जो नेबरहुड शॉप के लोग हैं उनको गुड्स कहाँ से मिलते हैं, होलसेलर से मिलते हैं। वही होलसेलर मैंने बताया था ना जो बल्क में सामान खरीदते हैं। Example, nearby departmental store is a retailer who purchases its stock in bulk from the wholesaler. मतलब प्रोड्यूस करा, मैं बता चुकी हूँ, यही होता है ना, प्रोड्यूसर होता है सबसे पहले जिसने प्रोड्यूस करा प्रोड्यूसर, उसके बाद जो है होलसेलर, ये चेन बताई थी ना मैंने, ठीक है, होलसेलर से खरीदा, उसके बाद किसने खरीदा, रिटेलर ने, रिटेलर या जो ट्रेडर हम कह रहे हैं, ट्रेडर ने। उसके बाद कौन लेता है, फिर हमारे पास आता है कस्टमर, उसके बाद किस तक पहुंचती चीज़ें, उसके बाद कस्टमर तक पहुंचती। तो हमें बोल रहे हैं कि नेबरहुड में, हमारे पड़ोस में जो दुकानें हैं वहाँ पे सामान, कोई भी सामान वो पहुँचता कैसे, तो वो लोग क्या करते हैं, होलसेलर जो बल्क में बेचते हैं उनसे खरीदते हैं, ठीक है। जैसे डिपार्टमेंटल स्टोर है या, या वो क्या है, रिटेलर है, उससे परचेज करेंगे स्टॉक में, और क्या करेंगे, बल्क में परचेज करेंगे, और क्या करेंगे, होलसेलर से खरीदते हैं, ठीक है, और फिर हमें बेचते हैं। क्लियर हुआ, आया समझ में? यही प्रोसेस चलती ना, पहले प्रोड्यूसर रहेगा, फिर उसके बाद होलसेलर, उसके बाद रिटेलर, है ना, रिटेलर ट्रेडर, वही जो दुकान वाला जिनसे हम खरीदते हैं, फिर हम, ये हमारा रूल है। तो इस तरीके से प्रॉपर चेन फॉलो होती है। यही चेन ऑफ मार्केट की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है? ये चेन ऑफ द मार्केट की ही बात हो रही है। क्लियर? कोई कंफ्यूजन तो नहीं? अच्छा, अभी तक आप लोगों ने लाइक किया कि नहीं किया? फटाफट से लाइक करो भाई, फटाफट से लाइक करो, जल्दी जल्दी से। चलो, Why is a wholesale trader necessary? क्यों ये जो होलसेल ट्रेडर है नेसेसरी भाई ज़रूरी है, क्यों है ज़रूरी, क्यों हम इसको ज़रूरी बोल रहे हैं? होलसेल ट्रेडर वही जब फैक्ट्री या फार्म में जो चीज़ें प्रोड्यूस होती हैं, जब ये जो होलसेल ट्रेडर है होल बल्क में खरीद लेते हैं, तो ये जो बल्क में खरीदने वाले ट्रेडर है ये क्यों ज़रूरी है? ये जो होलसेल ट्रेडर है क्यों ज़रूरी है? क्योंकि इन्हीं होलसेल ट्रेडर से जो रिटेलर है सामान खरीद रहे हैं ना, जो हम तक पहुंच रहा है, ठीक है। चलो देखते हैं क्या कहता है हमारा answer. Wholesale trader is necessary as he, she acts as a link between retailer and producer. Wholesale trader क्यों जरूरी है? क्योंकि लिंक रहता है किसके बीच में, जैसे प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर है, ठीक है, और ये कौन है, रिटेलर। तो इसके बीच में कौन रोल प्ले करता है इंपॉर्टेंट, इसके बीच में कौन रोल प्ले करता है, होलसेल ट्रेडर, ठीक है। प्रोड्यूसर प्रोड्यूस करा, जैसे हमने वही शर्ट का एग्जाम्पल ले लिया, टी शर्ट, टी शर्ट्स का एग्जाम्पल ले लिया, ठीक है, टी शर्ट का एग्जाम्पल लिया। टी शर्ट के बाद जो टी शर्ट्स हैं क्या करा, टी शर्ट जो बिकी, अब खूब सारी टी शर्ट है, है ना, लगभग प्रोड्यूसर ने कितनी टी शर्ट प्रोड्यूस कर ली, वन थाउजेंड इसने टी शर्ट प्रोड्यूस कर ली, है ना, one thousand, one thousand T shirt produce कर ली। अब क्या करा इसने, होलसेल ट्रेडर ने कितनी खरीद ली, फाइव हंड्रेड टी शर्ट्स खरीद ली, है ना, पांच सौ टी शर्ट इसने खरीद ली। अब जो रिटेलर है, रिटेलर ने कितनी खरीदी, दो सौ खरीद ली। अब रिटेलर के पास किसके पास जाएगा, कस्टमर के पास जाएगी ना। अब रिटेलर के बाद किसके पास जाएगी, कस्टमर के पास जाएगी। तो इस तरीके से प्रॉपर चलता है प्रोसेस। तो होलसेल ट्रेडर इंपॉर्टेंट एक लिंक की तरह काम करता है, लिंक प्रोड्यूसर और रिटेलर के बीच में। क्योंकि प्रोड्यूसर क्या कहता है कि नहीं मैं इतने से या दस या बीस आइटम या दो सौ आइटम मैं ऐसे किसी को नहीं बेचूंगा, मैं तो बल्क में बेचूंगा। तो बल्क में कौन खरीदता है, होलसेल ट्रेडर बोलता है कोई बात नहीं मैं हूँ, मैं खरीद लेता हूँ, ठीक है। तो wholesale trader is necessary as he she Act as a link between, किसके बीच में लिंक की तरह काम करती हैं? रिटेलर और producer. It is wholesale trader who collects good from producer. ये क्या होते हैं? होलसेल ट्रेडर ही होते हैं जो गुड्स कलेक्ट करते हैं प्रोड्यूसर से और पास करते हैं किनको? रिटेलर के पास, ताकि जो रिटेलर हैं, जो हमारे आसपास की दुकान वाले, वो क्या करें? फाइनल सेल करें, फाइनल प्रोडक्ट जो है हम तक पहुंचाए, जो कि हम खरीदते हैं। ठीक है, जो है मार्केट चेन बहुत अच्छे समझाई थी ना, क्लियर हुआ? आगे बढ़े, चलो भाई। सो, इसी के साथ जो है हमारे चैप्टर के इंटेक्स यानी चैप्टर के बीच के क्वेश्चंस एंड होते हैं। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा, क्योंकि बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत अच्छे क्वेश्चंस थे, कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर हो गया होगा। अब जो नेक्स्ट क्लास रहेगी वो हमारी NCERT सॉल्यूशंस की रहेगी भाई, ठीक है, नेक्स्ट क्लास NCERT सॉल्यूशन की रहेगी। तो ये बीच के क्वेश्चन थे, हमने एंड करे, पूरा अच्छे से रिकॉल करा। अब बारी है NCERT सॉल्यूशंस की, तो उसके लिए रेडी रहिएगा नेक्स्ट सेशन में। इसी के साथ ये वीडियो एंड होती है। अगर आप और भी वीडियो के लेक्चर्स देखना चाहते हैं तो आप Magnet Brains के यूट्यूब चैनल, एप्लीकेशन और वेबसाइट पे देख सकते हैं। E-Notes और ई बुक्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। ये सारे हाई क्वालिटी के कोर्सेज हैं, जैसे कि CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, Vedic maths, crash course, spoken English courses आपको अच्छी क्वालिटी में और 100% फ्री अवेलेबल है। आप हमें अदर प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, एक्स, टेलीग्राम और व्हाट्सएप पे। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपना ख्याल रखें। Thank you so much for watching.